Welcome to my channel Tanu veg kitchen. Tanu kitchen में शेयर कर रहे हैं एक बहुत ही टेस्टी चटपटी चाट की रेसिपी। दोस्तों, चाट तो आपने कई तरह की खाई होंगी। यहाँ मैं स्वीट पोटैटो यानी शकरकंद की चाट बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बहुत टेस्टी बनती है, जल्दी बन जाती है और बहुत ही हेल्दी होती है। इसके लिए हमने लिए हैं दो बड़े शकरकंद। ये करीब 250 ग्राम शकरकंद हैं। इसको हमने साफ कर लिया है, पानी से धो लिया है क्योंकि इसमें मिट्टी लगी होती है, ज़मीन के नीचे पाया जाता है शकरकंद। अब इसका छिलका अलग करके छोटे क्यूब्स में काट लेना है, जिसे हम चाट बनाएंगे। इस तरह से दोनों शकरकंद को हमने छील कर छोटे क्यूब्स बना लिए हैं। इस तरह के टुकड़े बना लेने हैं। अब एक कढ़ाई गरम करने रखेंगे जिसमें इन क्यूब्स को तलेंगे। कढ़ाई गरम होने पर उसमें रिफाइंड ऑयल डालना है। तेल इतना लेना है कि क्यूब्स अच्छे से तले जा सकें। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब उसमें जो काटे हुए क्यूब्स हैं उनको डाल देना है और मीडियम फ्लेम करके तलना है। मीडियम फ्लेम से लो फ्लेम करते हुए इनको गोल्डन कर लेना है। करीब चार से पाँच मिनट में ये अच्छे से तल जाएंगे और सॉफ्ट भी हो जाएंगे। एक चम्मच से बीच में इनको चलाते रहना है जिससे चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन तल जाएंगे। अब ये शकरकंदी के क्यूब्स गोल्डन हो गए हैं। इनको एक इस तरह के चम्मच में निकाल कर एक प्लेट में टिश्यू लगाकर उस पर इनको निकाल लेना है, जिससे इनका एक्स्ट्रा ऑयल उसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा। देखिए कितने बढ़िया गोल्डन क्यूब्स तलकर तैयार हुए हैं, जिसे हम चाट बनाएंगे। इस तरह से दो बैच में हमने शकरकंद के क्यूब्स तलकर तैयार कर लिए हैं। अब इसकी चाट बनाने की रेसिपी देखते हैं। चाट बनाने के लिए हमने दो कटी हुई हरी मिर्ची ली हैं, कुछ बारीक सेव लिए हैं, एक कटा हुआ प्याज लिया है, कुछ धनिया है कटा हुआ, आधे नींबू का रस, हरे धनिया की चटनी, भुना जीरा पाउडर, चिली फ्लेक्स और नमक। एक बड़े बर्तन में शकरकंदी के तले हुए टुकड़ों को रख लेना है। देखिए कितने सॉफ्ट हैं, इस तरह से दबाकर चेक करेंगे। दो से तीन चम्मच हरी चटनी डाल देना है। दो चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देंगे। एक चम्मच कटा हरा धनिया मिला देंगे। एक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर देंगे। हरी मिर्च की मात्रा अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर डाल दिया है।
आधा चम्मच नमक डाल दिया है। नमक की मात्रा भी अपने स्वाद के अनुसार कम कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं। कुछ ये बारीक सेव हैं, इसको भी डाल दिया है दो से तीन चम्मच। आधा नींबू का रस इसमें इस तरह से निकाल कर डाल देना है। सभी इंग्रेडिएंट्स को इस तरह से एक चम्मच से मिक्स कर लेना है। ये तैयार हो गया चटपटा शकरकंदी का चाट। तो आप भी ट्राई करिए इस chat recipe को और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। अगर रेसिपी अच्छी लग रही है तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करके अपने सुझाव ज़रूर दीजिए। शकरकंद का चटपटा चाट बनकर तैयार है। इसको प्लेटिंग करेंगे और प्लेटिंग करते समय इसमें एक्स्ट्रा चटनी, प्याज और सेव डालकर सर्व करेंगे। है ना कितना tasty snack, झटपट तैयार होने वाला चटपटा स्नैक। तो आप भी बनाइए और देखते रहिए tanu veg kitchen कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ। एक और नई रेसिपी देखेंगे। Thanks for watching.